अगर उसे कोई चीज सीदी सीदे ना मिले तो वो चाला किया भी करती है वो अलग-अलग मर्दों को इशारे देती है कि मर्द समझ जाए बहुत बार तो वो सिर्फ ऐसा इसलिए करती है कि वो जानना चाहती है कि कौन से इशारे से क्या होता है तो जब औरत किसे मर्द को पसंद करती है तो वो उसे इस तरह अपनी और आकरशित करती है अगर तुम जानना चाहते हो कि औरत तुमसे प्यार करती है या नहीं या लड़की तुम्हें पसंद करती है या नहीं तो वीडियो पूरा देखना मर्द और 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 औरत में एक फरक होता है मर्द का प्यार आँखों से शुरू होता है वो उस औरत को पसंद करता है जो खुबसूरत हो अच्छा रुत्वा रखता हो लेकिन औरत प्यार करती है अपने कानों से सुनकर जी हाँ दोस्तो औरत तुमसे प्यार करती है ये सुनकर कि तुम कैसे लड़के हो तुम्हारे बारे में चर्चा क्या है लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं उसके सहे लिया तुम्हारे बारे में क्या बात करती है और तुम्हारे पसंद करती है तो वो पहले तुम्हे प्यार करने लगती है लेकिन अभी वो तुम्हें जीवन साती की तरह नहीं मानती वो उसके पहले तुम्हें चेक करेगी तो औरत ने जो तुम्हारे बार में सुना है वो सही है या नहीं इस वाद को जानने के लिए वो तुम्हें घूरेगी तुम्हारी तरफ देखती रहेगी लेकिन लड़की यहां एक गलती करते है औरत को impress करने के लिए उल्टे सीधे हरकत करते है अरे भाई वो पहले से impress है उसके सामने उल्टे सीधे हरकत मत करो बनी बनाई बात मत बिगाड़ो वो तुम्हें वैसा देखना चाहती है जैसा उसे तुम्हारे वारे में सुना है So natural रहो दूसरा है और तुम्हें अपने आखों से घूरने के बाद वो अपनी अदाय दिखाती है वो अपने आखों से इशारे करेगी आखे मटकाएगी अपने होटों को दाथ से काटेगी या अपने लटों को चेहरे से हटा कर कानों के पीछे रखेगी वो देखना चाहती है क्या तुम उसके अदाव से घायल होते हो लड़के तो औरत के अदाये देकर पागल हो जाते हैं वो उसके पीछे ही पढ़े आता है और जैसे ही तुम उसके पीछे पढ़ते हो औरत तुमसे दूर हो जाती है तिसरा इशरा है शर्माना जब औरत तुम्हें अपने अदावस से हासिल नहीं कर पाती तो वो अपना ब्रह्मास्त्र सामने लाती है वो खुद को तुम से कमजोर दिखा़ने की कोशिश करती है मर्द को दबी हुई, कमजोर या बिद्रोर ना करने वाली औरत पसंद होती है मर्द ऐसे औरतों को आसन शिकर समझते है औरत इसी बात को जानती है और वो खुद को तुम्हारे सामने बेचारी दिखाती है तुम्हारे सामने उदास होती है, हसी में भी गम चुपाती है, तुमसे थोड़ा दूर जाती है, चुपती है या शर्मा कर खुद के चैरे को चुपा लेती है ज़रूरी नहीं है कि वो एक के बाद एक इशारे दे हो सकता है वो पहले ही तुम्हारे सामने शर्मा कर अपना चेहरा चुपा ले तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करो कोई सवाल हो तो वेबसाइट विजिट करो लिंक डिस्क्रिप्शन में है वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आपका समय बहुत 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 ही अच्छा हो खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए बैबाई